Hello friends, welcome to Literary Scholar channel and finally ये last पैरा है of Kento 5, Rape of the Lock and ये final complete होती है book, Rape of the Lock, Line by Line Explanation. आपको सारा explanation अगर आप नए है चैनल पे तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, from Kento 1 to Kento 5, each line explained in my videos. और आप उसको जाके सर्च करके देख सकते हैं, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए चैनल को, और पुराने हैं तो थेंक ये फॉर सब्सक्राइबिंग दे चैनल, सो चलिए, आज फाइनली के Rape of the Lock, Kento 5, या कहा जा, Rape of the Lock की जर्नी यहां समाप्त करते हैं, फाइनल Explanation के साथ, And all those dresses shall be laid in dust, this lock the muse shall consecrate to fame, amidst the stars inscribes Belinda's name, तो ये लास्ट लाइन है, Belinda, मतलब Kento 5 की, और इसमें कहते हैं, की, Oh, for the reason, for this reason, Oh bright, beautiful Belinda, ठीक है, सब जो है कि आपकी जो हेर हैं, जो की lost हो गए, due to baron, जो उसने, मतलब खुबसूरत locks को उसने काट दिया, और उसकी वज़स से जो आप lament कर रहे हो, रो रहे हो, ऐसा मत करो, Because, जो आपके locks हैं, वो finally star के रूप में convert हो चुके हैं, और ये जो है, ये glory बढ़ा रहे हैं, heaven की, वो इतने bright हैं, कि वो heaven में, heaven की glory को enhance कर रहे हैं, आपके hairs, जो कभी आपकी beauty को enhance किया करते थे, आप इतनी खुबसूरत थी, आपके जो hair हैं, वो इतने खुबसूरत थे, तो वो जो खुबसूरती आपको देते थे, अब वो heaven को दे रहे हैं, वो इतने bright, इतने खुबसूरत हैं, वो stars आपके जो hairs हैं, वो star के रूप में convert हो गए हैं, सब ही जितने भी ladies हैं, fair ladies हैं, सब ही के hairs को ये honor नहीं मिलता, जो आपके locks को मिला है, अब समझा रहे हैं इसमे मतलब बिलिंडा को समझाया जा रहा है कि आप lament मत करो, because जो तुमने खोया वो उसको बहुत honor मिल गया है, ठीक है, वो star बन गया है, वो constellation में एक नया star बन के निकल के आया है, तो उसको जो honor मिला है, वो सब ही ladies के hairs के locks को नहीं मिलता, ठीक है, और ये कह रहा है कि after जितना भी आपने लोगों को अपने नजर से, अपने clan's से, आपने murder किया, मतलब जितने लोगों को भी आपने खायल किया है, या मारा है, अपने looks से, अपने आँखों से, अपने hairs से, एक दिन ये सब कुछ जो है, वो खतम हो जाएगा, ठीक है, आपकी, आपी, मतलब being a human, you are a mortal person, तो एक ना एक दिन आपको भी grave में जाना है, आपके बाकी hairs dust में convert हो जाएंगे, और आपके आखें जब close होंगी, और finally death आपको reach करेगी, आपके grave में सभी, आपके hairs, जो हैं, वो dust में convert हो जाएंगे, लेकिन, जो hair star बन गया है, वो तो, अमर हो गया है, वो immortal हो गया है, और ये goddess of poetry ने उसको दिया है, वो immortality, कि उन्होंने उसको star के रूप में बनाया और उसको famous कर दिया, as a star आपके locks को, तो वो तो shine हमेशा forever and ever रहेगी, आस्मान में, sky में, और आप जिसको की Belinda constellation के नाम से जाना जाएगा, वो star को, तो ये सारी चीज़ें इसमें वो बोल रहे हैं, कि finally जो आपको नेक होया, उसको एक proper honor मिल गया, और आपको इसके लिए परिशान होने की जरूरत नहीं है, because after all, आप mortal हैं, और आपको एक दिन इस दुनिया से जाना है, तो उस दिन जब आप यहां से रुकसत हो गया, आपकी finally death हो जाएगी, तो फिर जो आप तो आपका कुछ नहीं बचेगा, जो आपके hairs हैं, वो dust में convert हो जाएगे, जिन आखों से आपने कहीं लोगों को घायल किया है, वो आखें भी बंद हो जाएगी, सब कुछ खतम हो जाएगा, लेकिन जो पीछे रह जाएगा, आपके यह locks रह जाएगे, जो कि finally star बन गया है, वो immortal हो गया है, और अब उनको Belinda constellation के नाम से या Belinda star के नाम से जाना जाएगा, तो इस तरीके से यहाँ पे rape of the log खतम होता है, I hope कि आपको यह series पूरी पसंद आई होगी, explanation की, और अब जो है next explanation, जो है वो paradise lost का आएगा, line by line इसी तरीके से उसको भी finish करेंगे, तो next video तक, thank you for watching this video, और नए है तो subscribe करिए इस तरीके के explanation हम अपने वीडियो पे, अपने चैनल पे करते रहते हैं, and thank you, thank you for watching this video,